नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो है कि हम एक remote को चार्जेबल remote कैसे बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर बहुत भाइयों का वीडियो देखा है, तो वो क्या करते हैं, remote को पूरा खोल देते हैं, फिर उसको कट वगैरह कर देते हैं। लेकिन देखिए, अगर remote को पूरा खोलेंगे और उसमें कुछ सुराग वगैरह करेंगे या उसमें कट करेंगे, तो मेरा मानना यह है कि बहुत भाई इन चीज़ों को कर नहीं पाते हैं, क्योंकि उनको ना ये दिक्कत होती है कि बहुत से भाइयों को अगर remote अगर खुल जाए तो वो ख़राब हो जाता है या उसके अंदर कोई प्रॉब्लम हो जा हो जाती है। लेकिन मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा कि आपको remote के अंदर कुछ भी नहीं करना, सिर्फ आपको यहाँ से बस सेल ही निकालने और कुछ नहीं करना, ना ही remote खोलना ना ही कुछ, और आपका जो प्रॉपर remote है वो चार्जिंग वाला बन जाएगा। तो उसके लिए हमें यहाँ पर क्या करना होगा, एक मैंने यहाँ पर देखिए battery लिया है। अगर आपके पास ये battery नहीं मिले तो आपके पास ब्लूटूथ स्पीकर वगैरह है उसका है, तो आप उसमें से ये battery निकाल सकते हो थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट की। एक आपको ये Module लेना है चार्जिंग Module चालीस छप्पन, और एक आपको लेना है ये diode. ये diode हम क्यों लगाएंगे मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा। तो पहले हम क्या करते हैं, देखिए remote देख लेते हैं। Remote देखिए हमारा वर्किंग कंडीशन में है, ये देखिए। तो सबसे पहले मैं इसकी battery को निकाल देता हूँ, क्योंकि और देखिए इससे चार्जिंग वाले से इससे क्या फ़ायदा होगा, कम से कम आपका remote एक से दो साल चलेगा। और उसके बाद अगर आपको दोबारा चार्ज करना होगा तो इसकी battery को निकालना, यहाँ पर चार्जर लगाएंगे और दोबारा से एक दो घंटे चार्ज करके फिर दोबारा ये दो तीन साल के लिए चलने लग जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इस battery के ऊपर इस Module को इस तरीके से लगा लेंगे। तो उसका हम यूज करेंगे यहाँ पर डबल टेप का। तो देखिए ये हमने डबल टेप इस पर लगाई यहाँ पर, और यहाँ पर हम अपना चार्जिंग Module को लगा देंगे। ये देखिए ये हमारा यहाँ पर चार्जिंग Module लग गया। इसको टेप को यहाँ पर निकाल के, क्योंकि देखिए बहुत से मैंने यूट्यूब पे वीडियो देखे तो वहाँ पर क्या हुआ, remote को पूरा खोल देते हैं, कट वगैरह लगा देते हैं, पूरा remote बेकार हो जाता है और फिर वो जो है किसी और चीज़ में हम यूज भी नहीं ले सकते जल्दी से। अब यहाँ पर हम battery की वायर को काट देंगे। तो वायर जब आप काटोगे तो एक एक करके काटना, नहीं तो हमारी ये जो battery है शॉर्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने एक एक वायर को काट लिया और इसको जो है अब मैं यहाँ पर सोल्डिंग कर देता हूँ battery पे, जो हमारी पीसीबी है। पीसीबी पे यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है battery प्लस, उसके ऊपर रेड जाएगा, battery माइनस पे ब्लैक जाएगा। तो मैं इसकी सोल्डिंग कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमने battery प्लस पे रेड वाला, ये देखिए, और battery माइनस पे ब्लैक वाला वायर लगा दिया। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो प्लस वाला जो हमारा पॉजिटिव वाला वायर है उस है, तो इसको मैं यहाँ पर थोड़ा सा सोल्डिंग कर लेता हूँ सही से। तो ये देखिए मैंने कुछ इस तरीके से ये diode लगा दिया है। देखिए तो ये diode मैंने क्यों लगाया है, देखिए जो हमारे ये वाले सेल होते हैं, ये हमारे सेल होते हैं डेढ़ वोल्ट के, यानी कि वन पॉइंट फाइव वोल्ट। दोनों वोल्ट मिलने के बाद यहाँ पर थ्री वोल्ट हो जाती है। और यहाँ पर ये battery हमें आउटपुट देती है चार वोल्ट की। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए battery की जो वोल्टेज है वो हमें यहाँ पर आउटपुट पे मिलेगी ये देखिए बैटरी की जो आउटपुट है वो हमें थ्री से भी ज़्यादा मिल रही है, लेकिन जब हम हमारी वोल्टेज कुछ लॉस हो जाती है, ये देखिए थोड़ी सी वोल्टेज कम हो जाती है, तो वोल्टेज कम होने के कारण क्या होता है कि हमारा remote जल्दी से ख़राब नहीं होगा। अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, remote पे जहाँ पर आपकी ये डबल क्लैंप है, ये देखिए जो पीसीबी पे लगी होती है अलग अलग, जो शॉर्टिंग है वो नहीं लेनी है आपको, ये वाली लेनी है जो अलग अलग होती है, जहाँ पर माइनस और प्लस होता है। अब यहाँ पर मैं दो वायर को सोल्डिंग कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर प्लस वाला पॉइंट लगा दिया, यहाँ पर माइनस वाला लगा दिया, ये देखिए। अब यही वाले दोनों पॉइंट हम क्या करेंगे, एक देखिए यहाँ पर डायबोर्ड पे लगा देंगे प्लस वाला, माइनस वाला माइनस पे। तो ये देखिए कितने आसान तरीके से हमने देखिए कनेक्शन कर लिया है। देखिए यहाँ पर नेगेटिव पॉइंट, यहाँ पर पॉजिटिव, ये हमारे देखिए डायबोर्ड पे इस तरीके से कनेक्शन हो गए। देखिए कितने सिंपल कनेक्शन हुए हैं। अब remote को एक बार मैं चला के देखता हूँ। तो ये देखिए remote हमारा वर्किंग कंडीशन में है। और देखिए ये कितना छोटा सर्किट मैंने इसलिए बनाया है कि अब देखिए इसको जो है हम इसको इसी के अंदर इस तरीके से ऐसे रख देंगे। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, इसको बड़े ही आसान तरीके से हम इसको इसी के अंदर ही रख देंगे और हमारा जो स्विच है वो बंद हो जाएगा। ये देखिए ये कवर है, ये बंद हो गया, देखिए हो गया बंद। अब मैं इसको आपको प्रॉपर चेक करके दिखाता हूँ। तो ये हमारा DTH, हम इसे ऑन करते हैं। ये मैंने चार्जिंग वाला बना रखा है, इसका भी वीडियो मैंने यूट्यूब पे डाल रखा है, अगर आपको देखना है तो वीडियो आप देख सकते हैं, क्योंकि मैं इसे सैटेलाइट सेट करता हूँ तो इसलिए मैंने ये चार्जिंग वाला बना रखा है। तो ये देखिए remote हमारा देखिए एकदम बढ़िया तरीके से वर्किंग कर रहा है। देखिए अब देखिए, और इसको मैं चार्जिंग करके भी आपको दिखाता हूँ कि जब कभी ये एक या दो साल में डाउन हो जाए तो इसको कैसे आप चार्ज कर सकते हैं। इसको आप इस तरीके से यहाँ निकालेंगे पीसीबी को, और इसको यहाँ पर मैं ये चार्जर लगा देता हूँ। ये हमारा लग गया चार्जर। ये देखिए ये इस तरीके से हमारा चार्जिंग हो जाएगा। अब दो से ढाई घंटे सिर्फ आपको चार्ज करना है। चार्ज करने के बाद आप इसको इस तरीके से यहाँ रख देंगे और ये आपका कम से कम दो से तीन साल की छुट्टी हो गई। दो, दो से तीन साल अब आपको इसको चलाना ही नहीं पड़ेगा, ना इसको चार्ज करना पड़ेगा। तो दोस्तों मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।